Hello friends, welcome to my channel Gk cafe. इस वीडियो में हम static gk के उन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे जो एसएससी के एग्जाम में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। देखिए, ये वीडियो बनाने के लिए इससे ज़रूरत पड़ी मुझे क्योंकि मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो डाली थी स्ट्रैटेजी जीके के ऊपर एसएससी को लेकर एग्जाम को। उसमें कई कमेंट आए और उसमें ये पूछा गया मुझसे कि static gk के टॉपिक्स बताइए और बुक्स बताइए कि कौन सी बुक इसके लिए प्रेफर करें ssc exams को लेकर static gk का। तो इसलिए इस वीडियो को लेकर आया हूँ मैं। और देखिए, वीडियो ओरिएंटेड है एसएससी को लेकर, बट ये आरआरबी जो रेलवे के एग्ज़ाम होते हैं और बैंक एग्ज़ाम के लिए सबके लिए इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि static gk सबके लिए सेम होती है और सारे टॉपिक्स जो हैं ये एसएससी में हो चाहे बैंक हो या रेलवे हो, सभी में टॉपिक्स पूछे जाते हैं, तो ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो वीडियो इंपॉर्टेंट होगी, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए टॉपिक्स कौन कौन से हैं एसएससी के जो static gk के हैं। पहला है बुक्स एंड ऑथर्स, जिसको कहते हैं पुस्तकें पूछी जाती है एग्जाम में। और देखिए बहुत फ्रिक्वेंट टॉपिक है ये एसएससी के या आरआरबी या बैंक, इस सब में एग्जाम में पूछे जाते हैं बुक्स एंड ऑथर्स। और देखिए ये ज़रूरी नहीं है कि करंट अफेयर के टाइप की बुक्स पूछी जाती है, वो तो आप करंट अफेयर में उसको कवर कर लेंगे, बट ऐसी बुक्स बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं जो, जो बहुत ही पुरानी बुक्स हैं और बहुत ही फेमस बुक्स हैं। जैसे कि मैं आपको नाम बता देता हूँ, जैसे कि एक है मिडनाइट चिल्ड्रन, जो अभी इस बार के ssc cgl 2019 में पूछी गई थी, सलमान रुश्दी की बुक है ये। ठीक है, प्लेइंग इट माई वे कई बार एसएससी में पूछा गया है, इनफैक्ट ssc chsl 2015 में पूछा गया था। किन की बुक है? सचिन तेंदुलकर की है। जैसे मेघदूत, रघुवंशम, ठीक है, ये कालिदास की हैं, ये भी बहुत बार पूछा गया एसएससी के सीएचएसएल में। मालगुड़ी डेज, आर के नारायण, ये भी इनकी फेमस बुक्स हैं। तो ये बहुत बार फ्रिक्वेंटली बार बार पूछी जाती है। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारा बहुत ही मेन टॉपिक है। मैंने देखिए इनको वेटेज के अकॉर्डिंग रखा है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कौन सा पूछा जाता है? बुक्स एंड ऑथर्स का। सारे मैंने आपको बता दी कौन कौन सी बुक्स ऐसे टाइप की पूछी जाती है, आपको इन सबको करना है। देखिए कई लोग क्या करते हैं, 30 या 40 मैक्सिमम 50-60 कर लेते हैं बुक्स एंड ऑथर्स और उनको सोचते हैं कि हमारे टॉपिक क्लियर हो गया है, बट मेरे अकॉर्डिंग आपको 150 तक तो आपको वो बुक्स एंड ऑथर्स सारे याद होने चाहिए। ठीक है, कि उनके कौन कौन से ऑथर्स हैं। जैसे कि मैं अपने नोट्स दिखा रहा हूँ, देखिए मेरे लगभग मैंने 160 प्लस मैंने बुक्स एंड ऑथर्स सारे याद रख रखे थे और ये सारे प्रीवियस ईयर्स के हैं। ठीक है, जैसे कि यही नहीं है कि इंडियन है, इंडियन राइटर है, आपको सारे इंटरनेशनल जैसे कि बुक्स है, बहुत फेमस बुक्स हैं। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जंगल बुक रुडयार्ड किपलिंग की बुक है, बहुत बार पूछी जाती है। एक है हैरी पॉटर, बहुत बार पूछी गई है ये हैरी पॉटर किनकी, जे के रोलिंग की। तो ये सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, रेलवे में भी और एसएससी में भी, तो वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एक और है जुरासिक पार्क, एक इनकी है माइकल क्रिक्टॉन की। तो ये सारे बुक्स एंड ऑथर्स आपको बहुत ही तरीके से याद होने चाहिए। अगर आप बोलेंगे तो इसके ऊपर मैं वीडियो लेकर आ जाऊंगा। ठीक है, इसके बाद कौन सा आता है, सेकंड टॉपिक है हमारा डांस फॉर्म्स, जिनको कहते हैं नृत्य हिंदी में। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार। और इस बार के आप सीजीएल 2019 और जी सीएचएसएल 2020 किया था उसमें बहुत बार पूछे गए थे। कौन कौन से, जैसे यक्षगान हो गया, कर्नाटक का है, करगम तमिलनाडु का है। ठीक है, एक जैसे कि फेमस तो हमको याद ही रखने कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, बट कई कई ऐसे भी टॉपिक्स हैं हमको जो डांस फॉर्म है पूछी तो कम जाती है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सुई सीनी, ये किसकी है? राजस्थान की। ठीक है, रॉफ किसका है? जे एंड के का है, जम्मू कश्मीर का है। तो ये सारे आपको याद रखने। जैसे धमा-, धमाल किसका? हरियाणा का है। लावणी किसका है? महाराष्ट्र का है। ऐसे भी याद रखने हैं, ऐसे नहीं बेहद बहुत ही मेन मेन टॉपिक याद रख लें। तो मेरे हिसाब से आपको देखिए मेरे नोट्स हैं ये, इसमें ऑलमोस्ट आपको ट्वेंटी फाइव प्लस आपको डांस फॉर्म मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि सारे याद करने हैं, बहुत सारे होते हैं, लूसेंट में आप देखेंगे ऑलमोस्ट वन फिफ्टी है या फिफ्टी प्लस हैं, उनको याद करने की ज़रूरत नहीं है, फेमस याद रखने हैं, ठीक है। बहुत बार पूछे जाते हैं, इसलिए सेकंड नंबर में मैंने आपको बता दिया डांस फॉर्म। थर्ड है आर्टिस्ट। देखिए ये बहुत ही एसएससी का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बाकी एग्जाम में तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एसएससी का बहुत फ्रिक्वेंट टॉपिक है, बहुत बार पूछा जाता है। जैसे कि आर्टिक आर्टिस्ट मैंने आपको बताया कौन से कलाकार जो फेमस कलाकार है, जैसे बिरजू महाराज कौन है, कथक से रिलेटेड है, कथक वादक है, ठीक है। जैसे अमृता शेरगिल कौन है, चित्रकार है, ठीक है। लियोनार्डो दा विंसी इस बार के भी एसएससी के सीजीएल में पूछा गया था और SSC C H S L two thousand fifteen और फोर्टीन में पूछा गया था इनसे रिलेटेड। तो क्या है, ये चित्रकार है, बहुत फेमस है, ठीक है। Pablo Picasso, in fact SSC CGL two thousand nineteen इसमें भी पूछा गया था कि पेब्लो पिकासो किस देश के हैं, तो किसके, स्पेन के हैं, और क्या है, चित्रकार हैं। ऐसे आपको याद रखने सारे फेमस कलाकार, ठीक है। जैसे उस्ताद अलाउद्दीन खान हो गए, अजमत अली खान हो गए, किससे, सरोद से हैं ये, ठीक है। जाकिर हुसैन किसके, तबला है, तबला बजाते हैं, तबला वादक। तो ये सारे इंपॉर्टेंट आपको आर्टिस्ट याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको इसमें ऐड किया और मैं नोट्स दिखाते जा रहा हूँ साथ में अपने, उस हिसाब से आप समझ सकते हैं, ठीक है। और देखिए मैं ये आपको इसमें टॉपिक थोड़ी वीडियो लंबी भी हो जाएगी, पर मैंने आपको सारे टॉपिक बहुत तरीके से एक्सप्लेन किए हैं, क्योंकि आपकी एक भी क्वेश्चन ना छूटे। देखिए जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था तो मेरी हमेशा ये प्रिपरेशन में रहता था कि मेरा एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, और मेरा static gk का कभी क्वेश्चन गलत नहीं होता था। हाँ, हालाँकि कोई एक आध क्वेश्चन ऐसा टफ आ जाता था तो उनको मेरे को छोड़ना पड़ता था, बाकी मेरा static gk बहुत मजबूत था। आप मेरे नोट्स से भी देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट कौन सा चौथा टॉपिक है हमारा, इंपॉर्टेंट डेज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। जैसे कि आपको पता ही होगा हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, चौदह सितंबर, विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर, ये इंपॉर्टेंट है सारे। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त, इन सबको आपको जनवरी टू लेकर दिसंबर तक आपको सारे इंपॉर्टेंट डेज याद रहने चाहिए, क्योंकि बहुत बार पूछे जाते हैं ये, ठीक है। तो इसको हम छोड़ नहीं सकते, ठीक है। और एक जैसे कि विश्व पर्यावरण दिवस बहुत बार पूछा जाता है, पाँच जून को मनाया जाता है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा पांचवा टॉपिक है भारतीय संस्थान। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है? जैसे कि बहुत ही फेमस संस्थान है, जैसे राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ पर है, दिल्ली में, ये पूछा गया है कई बार। जैसे राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान कहाँ पर है ये, हैदराबाद में, बहुत बार पूछा गया है। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है ये, एमपी में, राजमुंद्री, ठीक है, आपने सुना भी होगा नाम। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है ये, ये भी देहरादून में। राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ है, हैदराबाद। ऐसे इंपॉर्टेंट मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ आपको, ये बहुत बार पूछे गए हैं, तो इनको आप छोड़िए मत, क्योंकि देखिए एसएससी में बहुत बार पूछे गए फ्रिक्वेंटली, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। पाँच हो गए, ठीक है। छठा मैं बताता हूँ आपको नेशनल पार्क्स, इसको बताने की कोई खास ज़रूरत नहीं है, कितना इंपॉर्टेंट है ये। ये रेलवे में भी बहुत बार पूछा जाता है, और जो अभी का हाल ही में सीजीएल हुआ था इसमें भी बहुत से पूछे गए थे नेशनल पार्क, तो मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से हैं। जैसे कि आपको याद रखने, फेमस फेमस कौन से रखने, जैसे कि कान्हा नेशनल पार्क हो गया एमपी में, गिर नेशनल पार्क कहाँ पर गुजरात में है, दाचीगाम कहाँ पे है जे एंड के में, नामदफा कहाँ है अरुणाचल प्रदेश में, मोलम नेशनल पार्क कहाँ पर है गोवा में, ये सारे इंपॉर्टेंट है। देखिए मेरे नोट्स में आपको साथ कवर करते जा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, इनको छोड़ना मत। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जैसे इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स, ये भी आपको बताने की ज़रूरत नहीं कितना इंपॉर्टेंट है ये। जैसे कि W T O, W H O, Red Cross, I L O, इनका हेडक्वार्टर कहाँ है, जिनेवा, ऐसे टाइप के पूछे जाते हैं। तो ये भी याद रखिएगा, हेडक्वार्टर बहुत बार पूछे जाते हैं। जैसे यूनेस्को का पूछा जाता है पेरिस में, यूनिसेफ का कहाँ है न्यूयॉर्क में, ऐसे टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। हेडक्वार्टर भी अपनी लिस्ट में याद रखिएगा, इनको आपको सारे कवर करने हैं। देखिए मैंने अपने नोट्स के हिसाब से दिखा रहा हूँ कितने मैंने करे थे, जितने मैक्सिमम पूछे गए थे एसएससी के या रेलवे के। मैंने इनफैक्ट रेलवे के भी इसको ऐड किया था, क्योंकि ऐसा नहीं है कि किसी में ही पूछे जाते हैं, ये आपस में बार बार रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा capital and currency. Capital currency मुद्रा और राजधानियाँ जैसी होती हैं बहुत ही बड़े बड़े देशों की, जो फेमस कंट्री हैं उनकी याद रखनी है आपको। ऐसा नहीं कि जितनी है सारी कंट्री उनको याद करना है। जैसे कि मैं आपको फेमस बता देता हूँ, जैसे रूस की है, रूस की करेंसी है रूबल, उनकी कैपिटल है मॉस्को। वियतनाम की हनोई बहुत बार पूछी गई है, ठीक है, और उनकी करेंसी कौन सी है, डोंग है। ये सारे इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। जितनी फेमस है कंट्री उन्हीं को याद करना है, फालतू नहीं करना, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारी कंट्री है, 200 प्लस है, तो आप कितनी याद करोगे, इंपॉर्टेंट है। वैसे मैं वीडियो लेने लेकर आने की कोशिश करूँगा इसके ऊपर कि जो आपके पास इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन्हीं को याद रखना है, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कौन सा है, फेमस टेम्पल्स हो गए या स्ट्रक्चर हो गए या बहुत ही प्रसिद्ध स्थल होते हैं। जैसे कि आपको पता होगी महाबलीपुरम मंदिर पूछा गया था इस बार के सीजीएल में भी पूछा गया था, मीनाक्षी मंदिर कहाँ है, तमिलनाडु में, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इतने फेमस टेम्पल हो गए या फेमस जगह पूछ ली जाती है। ऊटी, ऊटी कहाँ पर है, तमिलनाडु में, ये भी पूछा जाता है। तो ऐसी चीज़ें याद रखिएगा, ठीक है। और जैसे ये पूछा भी जाता है कई बार, एक पॉइंट और जोड़ देता हूँ मैं, जैसे कि गोलकुंडा कहाँ पर है, ठीक है, गोल गुम्बज कहाँ पर है, ये सारे फेमस जो चीज़ें हैं ये बहुत बार पूछी गई है एग्जाम में। जैसे गोल गुम्बज है कर्नाटक बीजापुर में, गोलकुंडा कहाँ पर है, हैदराबाद में, तो इतना याद रखिएगा, ठीक है। मैंने ये टॉपिक भी बता दिया आपको, कौन सा टॉपिक था, नाइन्थ टॉपिक था ये। इसके बाद दसवां कौन सा है, राज्य और राजधानी। ये कोई बड़ी बात नहीं है, इसको तो आप नॉर्मली सब जानते होंगे। जैसे भारत की कौन कौन से राज्यों की राजधानी है, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश की कौन कौन सी कैपिटल है, इन सबको याद रखिएगा। ये तो आपको वैसे ही पता होनी चाहिए, सिंपल है, बट हम इसको छोड़ देते हैं, इसलिए मैंने इसको ऐड किया है। कई लोग इसको छोड़ देते हैं, याद नहीं रखते हैं, और इस बार के जब से टी सी एस पैटर्न आया सबसे ज़्यादा इसी में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया दसवां टॉपिक ये है। ग्यारहवां कौन सा, झील, बहुत फेमस झील होती हैं, ठीक है, लेक अब जिनको बोलते हैं, जैसे डल झील हो गई, वुलर हो गई, ये कहाँ पर है, जे एंड के में बहुत बार पूछी गई है, ठीक है। चिल्का झील कहाँ पर है, उड़ीसा में, ये सारी याद रखिएगा। जैसे लोकटक झील बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये सी जी एल के 2018 में पूछी गई थी, मणिपुर में, ये तो कई बार रिपीट हुई है, तो ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। झील बता दी मैंने आपको, ग्यारहवां टॉपिक था। इसके बाद कौन सा है, बारहवां है दर्रे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। दर्रे भी बहुत बार पूछे जाते हैं। ये static gk के, आप कई बार सोच रहे होंगे कि ज्योग्राफी में है, तो मैं इसको ज्योग्राफी में कंसिडर नहीं करता हूँ। ज्योग्राफी के लिए आप अलग टॉपिक बना के रखिए, जैसे नदियाँ हैं, बहुत बड़े बड़े टॉपिक, बट ये छोटे पॉइंट है तो इनको static gk में ही रखते हैं, ठीक है। जैसे दर्रे हो गए, दर्रे कौन से, कराकोरम हो गया, जोजिला, पीर पंजाल, बनिहाल दर्रा, बुर्जिल कहाँ पर है, सारे जे एंड के में है, ठीक है। रोहतांग कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में, लिपुलेख, नीति दर्रा कहाँ पर है, यूके में, उत्तराखंड, ठीक है। ये सारे याद रखिएगा। जैसे नाथुला है, बहुत चीन और भारत का विवाद रहता है इस पर, कहाँ पर है? सिक्किम में। ये सारे दर्रे आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया, ट्वेल्व नंबर पे हो गया। तीसरा है तो तेरहवा सॉरी कौन सा है? नदियों के किनारे बसे हुए शहर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार। जैसे पूछ लिया जाता है कि इस नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है, जैसे कि मूसी नदी के किनारे कौन सा है, तो हैदराबाद है, ठीक है। अयोध्या के, अयोध्या किसके किनारे बसा है? सरयू नदी के किनारे। गोमती नदी के किनारे कौन है? लखनऊ है। जैसे कि गोदावरी, गोदावरी के किनारे कौन है? नासिक है। ये सारे इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। देखिए मेरे को मुँह ज़बानी भी याद है क्योंकि मैंने इनको बहुत बार रिपीट किया है, तो आपको भी याद रखने इतने कि कैसे कैसे याद रखने, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट हमारा बांध, जिनको कहते हैं डैम। ये डैम बहुत पूछे जाते हैं। जैसे पूछा जाता है हीराकुंड कहाँ पर है? उड़ीसा में। किस नदी पर है? ये भी याद रखिएगा, नदी पे ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। कहाँ पर है? महानदी पर है। कौन सी नदी? महानदी। अलमाटी बांध किस नदी पर है? कृष्णा नदी पे। नागार्जुन सागर बांध कहाँ पर है? कृष्णा नदी नदी पर है। भागीरथी नदी पर कौन सा डैम है? टिहरी है, जो उत्तराखंड में है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है, इनको भी याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा खेल, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। खेल मतलब क्या होता है? जैसे कि इससे रिलेटेड ट्रॉफियाँ पूछी जाती है, जो सारे खेल हैं हमारे फेमस खेल, फुटबॉल हो गया, हॉकी हो गया, क्रिकेट हो गया, इनकी ट्रॉफियाँ पूछी जाती है। और कई बार पूछा जाता है कि इन खेलों में इन खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, भी पूछा जाता है। तो इसको इन दोनों में इसमें ऐड करके रखेंगे। जैसे कि पूछ लिया जाता है कि नॉर्मली पूछा जाते हैं संतोष ट्रॉफी कौन सी, फुटबॉल, फेडरेशन कप किससे संबंधित है, फुटबॉल से है। ये सारे याद रखिएगा। जैसे रोवर्स कप भी फुटबॉल से है, हैं। और ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं पोलो में कितने प्लेयर होते हैं, तो चार होते हैं। वाटर पोलो में कितने होते हैं, सात होते हैं। तो ऐसे याद रखिएगा। जैसे पूछा जाता है थॉमस कप हो गया या उबेर कप हो गया, किससे, बैडमिंटन से। हॉकी किससे, Beighton cup, Aga Khan cup, Azlan Shah cup, ये किससे रिलेटेड है, हॉकी से है। और ऐसे भी कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको सारे याद रखने हैं। ट्रॉफी और प्लेयर कितने हैं ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट हमारा कौन सा है, देखिए अब इसके बाद, इसके बाद आ जाते हैं मिसलेनियस, जिसको कहते हैं छोटे छोटे पॉइंट्स हैं बट उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, उनको छोड़ नहीं सकते। जैसे मिसलेनियस में कौन कौन से फेमस अवार्ड्स हो गए, जैसे कि ऑस्कर अवार्ड, नोबेल पुरस्कार हो गया, रमन मैग्सेसे अवार्ड हो गया, भारत रत्न पुरस्कार हो गया। ये नहीं कि हाल ही में किनको दिया गया, इनसे रिलेटेड इनकी हिस्ट्री भी पता होनी चाहिए। इस्टेब्लिश किस वर्ष किया गया था, किस पर्पज़ से किया गया था, भारतीय कौन थे पहले इनको लेने वाले, ये सारे याद रखिएगा। जैसे कि भारत रत्न की स्थापना कब हुई थी 1954 में, जो भारत रत्न पुरस्कार भारत का नंबर वन पुरस्कार है, सबसे सर्वोच्च पुरस्कार बोलते हैं, इसकी स्थापना हुई थी 1954 में। किसको मिला था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को। जैसे रमन मैग्सेसे अवार्ड पूछा गया इस बार एसएससी के, कुछ शायद 2014 में पूछा गया था सीएचएसएल में, की स्थापना कब हुई थी 1957 में, ठीक है। नोबेल की स्थापना कब हुई थी 1901 में, 1901 में। ऑस्कर की 1929 में। ये सारे आपको मुँह ज़बानी याद होने चाहिए, जितनी ज़्यादा रिपीट करेंगे उतनी बार याद रहेगा, ठीक है, इनसे रिलेटेड। और इनके जैसे पूछ लिया जाता है कि नोबेल पुरस्कार जीतने वाले हमारे पहले भारतीय कौन थे, कितने भारतीयों ने जीता है, तो सारे के याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था 1913 में, ऐसे याद रखिएगा। और भारत रत्न मैंने आपको बता दिया, Ramon Magsaysay award, Oscar award किसको मिला था पहले भारतीय, ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको सारे जोड़ के रखना। अगर आप बोलेंगे तो इसके ऊपर मैं वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट हमारा यूनाइटेड नेशंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैंने एकदम अलग रखा है।
ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है एसएससी के एग्जाम में, और चाहे वो रेलवे में हो। यूनाइटेड नेशंस के बारे में पूछ लिया जाता है, इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, जैसे 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसमें कितने, जब इसको स्थापना हुई थी कितने कंट्री थी उस समय, इक्यावन देश थे, ठीक है। हेडक्वार्टर का है न्यूयॉर्क में है, ठीक है। ये सारे याद रखिएगा, कितने अंग है, छः अंग है, ये सारे इंपॉर्टेंट है। यूनाइटेड नेशंस के ऊपर आपको यूट्यूब पे बहुत वीडियो मिल जाएगी, उनसे नोट्स बना लीजिए। अच्छा, ये सारे हो गए। जैसे एक और होता है मिसलेनियस में, एक और जोड़ू मैं, आविष्कार, जैसे बहुत फेमस आविष्कार हैं उनके बारे में पूछा जाता है। जैसे पूछा जाता है एक्सरे की स्थापना आविष्कार किसने किया था, रोएंटजन ने किया था। जैसे बोरोमीटर किसने किया था, टॉरसेली ने किया था। इंसुलिन की किसने की थी, बेंटिक ने की थी। ऐसे टाइप की जैसे डायनामाइट किसने की थी, अल्फ्रेड नोबेल ने। ये खोज आविष्कार ये भी याद रखिएगा क्योंकि पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो इतने ही पॉइंट्स थे मैंने देखिए इसमें ऑलमोस्ट अगर आप खींच खाँच के बोलेंगे सत्रह पॉइंट है, सत्रह टॉपिक है। अगर आप इनको कर लेते हैं तो ट्रस्ट मी इससे आगे कुछ नहीं आएगा। और जब मेरी प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि आपको कैसे प्रिपेयर करना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। static gk करंट अफेयर के बाद इसकी वैल्यू बन जाती है, ठीक है। तो ये सारे जितने टॉपिक हो सकते थे मैंने आपको सारे बताए हैं, इससे ज़्यादा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एक आध टॉपिक आपको और जोड़ना है तो मैं बता देता हूँ, जैसे कि भारत के अब तक के कितने प्रधानमंत्री रहे हैं, नरेंद्र मोदी कौन से नंबर के प्रधानमंत्री है, ऐसे क्वेश्चन भी कई बार पूछे जाते हैं। तो ये इतना याद रखिएगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा। ये सारे मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको जोड़ दिए हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा देखो हमने क्या करना है, मैंने आपको बता दिया था कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं, इनको कंप्लीट करिए। इनको कर लेते हैं तो आपको कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है करने की वजह से, बट आप ज़्यादा ही इसमें इंप्रूवमेंट लाना चाहते हैं static gk में और एक रिवीजन के पर्पज़ से करते हैं, तो मैं आपको इसके बाद एक बुक रेकमेंड करूँगा, वो होती है घटना चक्र, ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए स्पेशली। और कई जगह मुझे कमेंट भी आए थे कि बुक इंग्लिश मीडियम वालों के लिए क्या होगी, तो देखिए अरिहंत यूज़ कर सकते हैं आप, किरण पब्लिकेशन की भी शायद आती है मेरे हिसाब से इंग्लिश मीडियम में, उनको कर सकते हैं। देखिए मैं घटना चक्र को ज़्यादा प्रेफर इसलिए करता हूँ क्योंकि इसमें एरर बहुत कम होते हैं और एक्सप्लेन बहुत अच्छे से तरीके से किया होता है। अगर आंसर यही नहीं है कि आपने आंसर देखा उसमें बस उन्होंने ऑप्शन को क्लिक करा और आप उसको लेके चल गए, ऐसा नहीं है, उसमें बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया होता है, इसलिए मैं उसको हर बार प्रेफर करता हूँ और मैंने भी इसको करा है। देखिए मेरे नोट्स दिखा रहा हूँ मैं आपको घटना चक्र के, इनको करने से आपकी बहुत ही माइंड खुल जाएगा। और मैंने आपको इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी बता दिया, उन्होंने पूछा था मुझसे तो मैंने आपको बता दिया। अरिहंत ले सकते हैं, कोई भी प्रीवियस ईयर्स ले सकते हैं। देखिए ज़रूरत नहीं है कि एक्सप्लेन आपको उस बुक में मिल जाए, खुद भी आप गूगल पर सर्च करके सब चीज़ें ढूंढ सकते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन कर लेना ही बहुत होता है, अगर आप क्वेश्चन भी कर लेते हैं तो बहुत सफिशिएंट होता है, ज़्यादा उसमें ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको टॉपिक बताए आपको यूट्यूब में बहुत जगह मिल जाएंगे, ठीक है। तो बुक्स मैंने आपको बता दिए, मैंने आपको टॉपिक क्लियर बता दिए। प्रीवियस ईयर्स एसएससी के लिए बहुत ही मेन पॉइंट होता है। आप किसी भी टॉपर से पूछेंगे कि कितना ज़्यादा वैल्यूएबल है, वो चाहे रीजनिंग हो या वो मैथ्स हो या इंग्लिश हो या जीके हो, ठीक है, इन सब में ये इंप्लीमेंट होता है कि प्रीवियस ईयर सबसे ज़्यादा रिपीट होते हैं क्वेश्चन और सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। इनफैक्ट इस बार के ssc cgl 2019, आप 2018 भी देखिए चाहे 15 देखिए, आप सारे कुछ दो तीन साल के क्वेश्चन देखिए, वो सारे आपको रिपीट दिखते हुए दिखेंगे सारे क्वेश्चन, ठीक है।
तो मैंने आपको बता दिया, पहले आपको टॉपिक्स क्लियर करने हैं, फिर उसके बाद आपको मैंने बुक बता दी। आप कोई भी ले सकते हैं, आपकी प्रेफरेंस है, आपके अकॉर्डिंग कोई भी, और उनको लेके आपको उनको प्रिपेयर करना है। तो बस इतना ही बताना था आपको, और आज की वीडियो के लिए इतना ही, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।